नमस्कार, आज लेकर आई हूँ bharwa karele बनाने का आसान तरीका, जिसे एक बार बनाएंगे तो हर बार इसी तरीके से bharwa karele बनाएंगे और स्टफिंग बाहर निकलने की परेशानी भी नहीं रहेगी। तो चलिए बनाते हैं Stuffed karele.
तो यहाँ पर मैंने आधा किलो karela लिए हैं। तो इन करेलों की जो स्टेम है वो मैं इस तरह से निकाल दूँगी और karela को हम चाकू से छील लेंगे। सारा छिलका हम उतार देंगे। तो ऐसे मैंने सारे karela छील लिए हैं। अब इन करेलों को हम बीच में से इस तरह से कट कर लेंगे। ऐसे कट करने के बाद में हमने इसके जो बीज हैं वो सारे निकाल देने हैं, क्योंकि हमने जो स्टफिंग है वो इन करेलों के अंदर ऐसे ही फिल करनी है। तो सारे बीज हम निकाल देंगे और karela को ऐसे अंदर से खोखला कर लेंगे।
ऐसे मैंने सारे karela कट कर लिए हैं
और बीज निकाल लिए हैं। तो अब बनाएंगे इसकी स्टफिंग।
तो यहाँ पर मैंने 2 चम्मच मूंगफली के दाने लिए हैं। 2 चम्मच का मतलब आधा कटोरी।
तो उसे मैं भून लूँगी। इसको मैंने ज़्यादा नहीं भूनना है,
बस हल्का सा कलर आने तक हम इसे भून लेंगे और फिर एक ग्राइंडर जार के अंदर हम इसे डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे हम मुट्ठी भर किशमिश। किशमिश के बाद इसके अंदर डालेंगे हम 1 चम्मच सौंफ और बस अब इन सबको हम ग्राइंड कर लेंगे। इस स्टफिंग का टेस्ट करेलों में बहुत बढ़िया आने वाला है। ऐसा दरदरा पाउडर हमें चाहिए स्टफिंग के लिए। तो अब इसे हम एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे।
अब डालेंगे इसके अंदर हम मसाले। स्वाद के अनुसार नमक डालिएगा, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, 1 चम्मच आमचूर, आधा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच किचन किंग का मसाला, आप चाहे तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं, चुटकी भर हींग। बस अब इन सबको हम मिला लेंगे अच्छे से।
ये देखिए कितनी बढ़िया स्टफिंग तैयार हुई है। बिल्कुल ऐसा ही हमें दरदरा मसाला चाहिए था। अब एक एक कर कर हम karela लेंगे और उसके अंदर हम हाथ से ही इस स्टफिंग को फिल करेंगे। थोड़ा हाथ से स्टफिंग को हम दबा देंगे।
ऐसे हम सारे karela स्टफ़ कर लेंगे। बस हाथ से थोड़ा प्रेस कर दीजिए, उसकी जो स्टफिंग है वो अंदर अच्छे से दब जाएगी। तो यहाँ पर मैंने सारे karela ऐसे स्टफ़ कर लिए हैं। अब एक कढ़ाई के अंदर हम सरसों का तेल लेंगे। एक कड़छी सरसों का तेल लिया है। तेल गर्म होने के बाद में उसके अंदर हम करेलों को फ्राई होने के लिए रख देंगे। करेले हमने लो फ्लेम के ऊपर पकाने हैं, क्योंकि सूखी जो सब्जी है वो लो फ्लेम पर ही बढ़िया बनती है। अगर आप फ्लेम तेज़ रखेंगे तो करेले जल जाएंगे और अंदर से कच्चे भी रह जाएंगे।
तो यहाँ पर 5 मिनट के बाद हम करेलों को थोड़ा पलट देंगे
ताकि ये दूसरी तरफ से भी सिक जाए। तो करेलों को हम बीच बीच में से पलटते रहेंगे। अब इस पर हम ढक्कन लगा देंगे और 10 मिनट के बाद खोल के देखेंगे।
करेले तैयार होने शुरू हो गए हैं।
धीरे धीरे हमने जो बाकी करेले जो फिल कर रखे थे वो भी हम कढ़ाई के अंदर डालते रहेंगे। इन करेलों के अंदर जो स्टफिंग है किशमिश की, उससे मीठापन भी आएगा। जो सौंफ की स्टफिंग है उससे खुशबू आएगी। अब मैं करेलों को बाहर निकाल रही हूँ
क्योंकि पहले बैच वाले करेले तैयार हो गए हैं। इसके अंदर जो मूंगफली की स्टफिंग है उससे क्रंचीपन बहुत बढ़िया आएगा। तो अब करेलों को बाहर निकाल लेंगे।
तो यहाँ पर बचे हुए सारे मैंने करेले बारी बारी से डाल दिए हैं और सभी को हम ऐसे सेक लेंगे। जो तैयार हो रहे हैं करेले वो हम बाहर निकाल लेंगे। और बस ये देखिए, मैंने यहाँ करेले को पलट भी दिया है, पर फिर भी देखिए स्टफिंग बाहर नहीं आ रही है। इस तरीके से अगर आप करेले बनाएंगे तो स्टफिंग बाहर नहीं आएगी और आपको बहुत सारे फ्लेवर्स
karele ki sabzi में मिलेंगे।
तो इस बार इस तरीके से आप करेले ट्राई करिए।
ये देखिए कितने बढ़िया करेले बनकर तैयार हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा नींबू लिया है और उसे मैं इस bharwa karele ki sabji के ऊपर निचोड़ दूंगी। इससे जो टेस्ट है karele ki sabji का वो और भी एनहांस हो जाएगा। तो इस बार इस तरीके से आप bharwa karele ki sabji ट्राई करिए और बताइए ये Stuffed karela की रेसिपी आपको कैसी लगी। पसंद आई तो चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और रेसिपी को शेयर भी करिए। Thank you.